Hello friends, welcome back to the channel. कैसे हैं आप सब? आज एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं जो कि रिलेटेड है कार का सेफ्टी या Warning Light से। अब देखिए, कुछ Warning Lights गाड़ी में ऐसी होती है ना जिनकी वजह से आपकी गाड़ी में सीरियस डैमेज हो सकता है, आपकी गाड़ी का जो Engine है ना वो कम्प्लीटली सीज़ हो सकता है। ये Warning Lights आपकी गाड़ी में टाइम टू टाइम आती है जब कोई मेजर फॉल्ट होता है या फिर कुछ ऐसी चीज़ होती है कि जिसकी वजह से ये लाइट आपके डिस्प्ले में आ जाती है। इन लाइट्स का हमको कई बार कोई आइडिया नहीं होता है कि क्यों आ रही है, हमारा शायद ध्यान भी नहीं जाता है उनमें, और इनका ऐसा कोई साउंड भी नहीं आती है। ये सिर्फ आपके जो स्पीडोमीटर है उसमें आपको डिस्प्ले होगी, ब्लिंक करेगी कंटिन्यू, और या फिर ये अपनी ग्लो करती रहेगी। तो इस पर अगर आप ध्यान नहीं देंगे और इस लाइट के आने के बावजूद अगर आप अपनी गाड़ी को चलाएंगे ना, तो गाड़ी डेफिनेटली आपकी सीज़ हो जाएगी और फिर आपको हज़ारों का या फिर लाखों का खर्चा आपकी गाड़ी में आ सकता है। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो एंड तक देखना, आपको पूरी क्लियरिटी मिल जाएगी कि ये सिचुएशन कैसे आती है और आपको कैसे डील करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको जानना पड़ेगा ये Warning Light कैसी है। तो देखिए, जिस Warning Light के बारे में मैं बात कर रहा हूँ वो है आपका engine oil warning की। अब देखिए, ये लाइट जो है ये कब आती है? ये लाइट तब आती है जब आपकी गाड़ी में जो ऑयल का लेवल है वो काफ़ी कम हो जाता है और आपकी गाड़ी जो है थोड़ा ड्राई चलने लग जाती है। अब देखिए, इसका मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। सबसे पहले Engine ऑयल जो होता है वो क्यों ज़रूरी है गाड़ी के लिए। आपने देखा होगा हर मेजर सर्विस में Engine ऑयल या तो रिप्लेस होता है या टॉप अप होता है, डिपेंडिंग आपकी गाड़ी कितना चलती है। तो Engine ऑयल का काम क्या होता है, बेसिकली Engine जो आपका रन करता है ना उसमें कई सारे मूविंग पार्ट्स होते हैं जिनमें कि लुब्रिकेशन की ज़रूरत पड़ती है। अब लुब्रिकेशन प्रोवाइड करने के लिए Engine ऑयल को उसमें डाला जाता है। तो गाड़ी जैसे आपकी रन करती है तो उसमें वो जो Engine ऑयल है वो डिफरेंट पार्ट्स में जाके उसे लुब्रिकेट करता है, गर्म नहीं होने देता है और फ्रिक्शन को है जो काफ़ी कम कर देता है। उस चीज़ के लिए हमारा Engine ऑयल गाड़ी में बहुत ज़रूरी है। ओवर द टाइमिंग गाड़ी जब चलती है तो Engine ऑयल कम हो जाता है, तो उसकी वजह से गाड़ी में प्रॉब्लम आती है। अब देखिए, सबसे पहले आपको ये पता करना पड़ेगा कि Engine ऑयल जो है आपका किस स्टेट में है या फिर क्यों कम हुआ है। तो सबसे पहली चीज़ जो हम डिस्कस करेंगे वो है कि Engine ऑयल जो है वो लो होता क्यों है। अब देखिए, Engine में काफ़ी सारे मूवेबल पार्ट्स होते हैं। ओवर द टाइम बीइंग इसका काम जैसे आपको पता है कि फ्रिक्शन कम करना है, हीट को कम करना है और Engine को अच्छी स्टेट में मेंटेन रखना है जब भी वो वर्क करता है। तो ओवर द टाइम बीइंग जैसे जैसे आपकी गाड़ी ज़्यादा किलोमीटर कवर करती है तो ये जो Engine ऑयल का लेवल है ना धीरे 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 कम होना स्टार्ट हो जाता है। कम होने के रीज़न ये होते हैं कि गाड़ी में जब अपना Engine ऑयल सर्कुलेट होता है तो ओवर द टाइम बीइंग धीरे धीरे उसका लेवल कम होने लग जाता है। तो उस चीज़ के कारण क्या होता है कि आपकी जो engine oil warning light है वो ऑन हो जाती है और वो आपको लेवल बताती है कि भाई आपका Engine ऑयल कम हो रहा है। तो जो उसका रीज़न है वो मैंने आपको बता दिया कि वो कंटिन्यूस वर्क करता है Engine के साथ, तो ओवर द टाइमिंग उसका जो लेवल है वो धीरे धीरे कम होने लग जाता है। तो ये जो चीज़ थी ये तो थी आपका कि Engine ऑयल आपका कम क्यों हो रहा है। अब दूसरी चीज़ मैं आपके साथ जो डिस्कस करने वाला हूँ वो है कि Engine ऑयल आप अपना चेक कैसे कर सकते हैं, मतलब आपको पता कैसे चलेगा कि कम हो गया है।
ठीक है, उसके लिए आपको करना कुछ नहीं है। अपनी गाड़ी का जब आप इंजन बे खोलेंगे तो उसमें आपको जो है ऑरेंज या येलो कलर की स्टिक का जो मार्क है आपको मिल जाएगा ऊपर पे, जिसके नीचे आपको इंजन ऑयल रिजर्वेयर मिल जाएगा। तो उस स्टिक को आपको, जिसे डिप स्टिक बोलते हैं, उसको आपको धीरे से उठाना है और निकाल के उसे एक बार आपको अच्छे से साफ़ कपड़े से उसे क्लीन कर देना है। फर्स्ट टाइम में आपको पता नहीं चलेगा लेवल का, क्योंकि गाड़ी आपकी इंक्लाइन में या कैसे भी एंगल पे खड़ी हो सकती है, तो आपको क्लियर नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा। तो आपको करना क्या है कि उस डिप स्टिक को लेकर एक साफ़ कपड़े से उसे क्लीन करिए और फिर दोबारा डिप स्टिक को उस जगह पर डालिए जहाँ पर वो थी, और फिर उसमें मार्किंग दी गई होती है। एल का मतलब होता है लो और एफ़ का मतलब होता है फुल। ये मार्किंग अलग अलग हो सकती है, किसी में मिनिमम और मैक्स भी होता है। तो जो नीचे वाली लोएस्ट मार्किंग होनी चाहिए ना, उससे ऊपर आपका जो है मिनिमम लेवल से ऊपर जो उसकी लेवल है वो रहना चाहिए इंजन ऑयल का। तो आप साफ डिप स्टिक में उसको चेक कर सकते हैं, अगर वो लो हो गया है तो आप उसे टॉप अप कर सकते हैं, और अगर वो ज़्यादा गंदा हो गया है तो आप उसको रिप्लेस भी कर सकते हैं। हाँ, इसमें कंडीशन ये है कि आपकी गाड़ी जो है वो एकदम फ्लैट सरफेस पे होनी चाहिए, किसी इंक्लाइन पे नहीं होनी चाहिए, वरना आपको करेक्ट रीडिंग नहीं मिलेगी। तो ऐसे आप अपनी गाड़ी का इंजन ऑयल जो है घर पर ही चेक कर सकते हैं, ताकि आपको पता चल जाए कि आपकी गाड़ी में इंजन ऑयल किस लेवल तक पहुंच गया है। ठीक है, अब दूसरी चीज़ जो है इससे रिलेटेड कि भाई इंजन ऑयल जो है ज़रूरी नहीं कि आपका कम हो तभी ये वार्निंग आती है, ये तब भी आ सकती है जब आपकी इंजन ऑयल गंदा हो गया है। अब मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि ये गंदा होता क्यों है। अब देखिए, इंजन जब चलता है ना तो उसमें डस्ट एक्यूमुलेट हो जाती है, कुछ पार्ट्स में हल्का फुल्का फ्रिक्शन के कारण भी उसमें अंदर थोड़ा थोड़ा माइन्यूट पार्टिकल्स इकट्ठा होने लग जाते हैं। अब ये जो ऑयल जो है जब सर्कुलेट होता है इंजन के अंदर, तो इस time over the time being क्या होता है कि कलेक्ट कर देता है उन पार्टिकल्स को, डस्ट पार्टिकल्स को। तो उसकी वजह से क्या होता है कि इसकी जो विस्कोसिटी है ना वो बढ़ जाती है और ये धीरे धीरे ओवर द टाइमिंग गाढ़ा होने लग जाता है या गंदा होने लग जाता है। तो जब ये गंदा हो जाएगा ना तो ये अपना प्रॉपरली वर्क नहीं करेगा, जो इसे लुब्रिकेशन देना है ये वो भी नहीं करेगा। तो उस चक्कर में क्या होगा, जो ये सेंसर है वो उसकी Warning Light आपको शो करने लग जाएगा कि आपका ऑयल चेंज करने का टाइम आ चुका है या वो अब यूजेबल स्टेट में नहीं है। उसको भी आप कैसे चेक कर सकते हैं, आपने डिपस्टिक में जो लेवल आप जब चेक करेंगे तो उसमें जैसे ही आप उसको लेवल को देखेंगे तो ऑयल का जो मार्क आएगा उसमें आप ऑयल को ज़रूर चेक करना। जो फ्रेश ऑयल होता है या फिर जो यूजेबल ऑयल होता है वो या तो ट्रांसपेरेंट सा होगा, ज़्यादा गाढ़ा नहीं होगा, एक एम्बर सा कलर होगा उसके अंदर, और वो जो है उसमें कोई स्मेल नहीं आएगी, तो आप पता कर सकते हैं कि वो यूजेबल स्टेट में। अगर आपका इंजन ऑयल आपको गाढ़ा सा दिख रहा है, उसका कलर बिल्कुल डार्क हो चुका है और उसके बाद उसमें एक स्मेल सी आ रही है अजीब सी, तो मतलब आपका इंजन ऑयल रिप्लेस मांग रहा है। ठीक है, तो ऐसे आप अपने इंजन ऑयल को पता कर सकते हैं कि रिप्लेस करने की कंडीशन आ गई है या नहीं। अब तीसरी चीज़ जो मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ वो ये है कि ज़रूरी नहीं जब आपका इंजन ऑयल लो हो तभी ये वार्निंग आए। ये वार्निंग तब भी आ सकती है जब और भी फैक्टर इकट्ठा हो जाते हैं और वो फोर्स करते हैं इस Warning Light को आने के लिए। अब धीरे धीरे उन फैक्टर्स को भी हम कंसीडर करते हैं इस वीडियो में।
तो अब देखिए, जैसे आपको पता चल गया कि Warning Light आपकी ग्लो कर रही है, तो उसके दो तीन कारण ऐसे भी होते हैं जो कि ज़रूरी नहीं कि आपका इंजन ऑयल लो हो, ठीक है। इंजन ऑयल आपका Warning Light तब भी आ सकती है जब आपकी गाड़ी में कहीं इंजन ऑयल लीकेज हो, ठीक है। इंजन ऑयल लीक हो रहा है, आपने टॉपअप करा दिया, वो फिर से लीक हो रहा है, तो फिर ये Warning Light आपकी गाड़ी में शो करने लग जाएगा। अब ये लीक कैसे होता है कि कभी कोई गास्केट लूज़ हो गया, कहीं से ये लीक होके इंजन में जा रहा है, तो ये आपको पता कैसे चलेगा कि आपका जो इंजन से है ना, वो या तो आपको स्मोक दिखेगा, तो उससे आप पता कर सकते हैं कि आपकी गाड़ी में कहीं इंजन ऑयल लीक हो रहा है, ठीक है। ये तो हो गई आपकी इंजन ऑयल लीक की कंडीशन और इसे आप कैसे चेक कर सकते हैं। दूसरी जो कंडीशन है कि जो आपका फ्यूल पंप है ना, फ्यूल पंप भी आपका ख़राब हो रहा है। तो फ्यूल पंप जब आपका ख़राब होता है ना, तो फ्यूल पंप का देखिए क्या होता है, फ्यूल पंप जो है कंटिन्यू वर्क करने के कारण क्या होता है कि उसमें हीट जनरेट होती है, तो ये जो लिक्विड है, जो ऑयल है, ये उसे ठंडा करने की काम आता है। अब जब आपका जो इंजन ऑयल है ना, या तो कम हो जाएगा या फिर वो यूजेबल स्टेट में नहीं होगा, तो आपका फ्यूल पंप ख़राब होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो हो सकता है कि आपका जो इंजन ऑयल है पूरी तरह से ख़राब ना हुआ हो, पर आपका फ्यूल पंप जो है वो ख़राब हो गया हो, तो आप उसको भी एक बार चेक करें। अगर आपका इंजन ऑयल बिल्कुल लेवल पे है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ना कोई लीकेज है, तो हो सकता है कि आपका फ्यूल पंप ख़राब हो गया हो, तो आप उसे वर्कशॉप में जाके चेक करवा सकते हैं। दूसरी जो चीज़ है जो ख़राब होनी हो सकती है वो है आपका आ, सेंसर, फ्यूल सेंसर जो होता है आपका, जो लगा होता है आगे पे। या फ्यूल सेंसर जो आपका होता है, जो फ्रंट में लगा होता है, ये अगर आपका ख़राब हो जाए ना, तो ये अच्छी आपको एक्यूरेट रीडिंग नहीं देगा, ये काम नहीं करेगा, तो ये फिर भी ये Warning Light आपकी एक्टिवेट हो जाती है जो आपको स्पीडोमीटर पे आपका शो करेगा। तो आप उसको भी एक बार ज़रूर से चेक करवाएँ, और अगर वो फॉल्टी है तो उसको आप रिप्लेस करा सकते हैं, वो आपको शोरूम में या कहीं स्पेयर पार्ट वाली शॉप में ईजिली अवेलेबल हो जाता है, ठीक है। दो कंडीशन तो ये हो गई हैं आपकी। एक और जो कंडीशन आपकी आती है जिसके कारण engine oil Warning Light आपकी आ सकती है गाड़ी में, वो है आपका ऑयल filter. अब देखिए, ऑयल filter बहुत ही बेसिक चीज़ है। जब भी आप अपनी सर्विसिंग कराते हैं तो ऑयल filter चेक होता है, अगर वो रिप्लेसमेंट मांग रहा है तो ओवर द टाइमिंग उसको रिप्लेस भी किया जाता है। तो अगर आपका ऑयल filter अगर आपका ख़राब है ना, वो प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहा है, तो देखिए ऑयल filter का पहले तो काम क्या होता है, वो जितने भी डस्ट पार्टिकल्स होते हैं ना, जितने भी फॉरेन पार्टिकल जो आपके इंजन में नहीं जाने चाहिए, उनको वो ब्लॉक कर देता है। अब ब्लॉक करते करते एक ऐसी स्टेट आती है कि जब वो भी पूरी तरह से अपना काम नहीं कर पाता है, वो चोक हो जाता है। उस केस में क्या होता है कि वो प्रॉपरली फ़िल्टर आउट नहीं करेगा इम्प्योरिटीज़, वो इम्प्योरिटीज़ डायरेक्ट आपके इंजन में जाएंगी, प्लस आपके इंजन ऑयल को भी ख़राब करेंगी जल्दी। तो जो चीज़ आपकी सेवन थाउजेंड किलोमीटर में रिप्लेसमेंट मांग रही है वो थ्री थाउजेंड में ही हो जाएगी, और उस कारण क्या होगा कि प्रॉब्लम आने लग जाएगी। तो ऑयल filter भी बहुत बड़ा रीज़न होता है कि आपकी engine oil Warning Light आपकी आने लग जाती है गाड़ी में। उसकी तरफ अगर आप ध्यान नहीं देंगे तो ओवर द टाइमिंग क्या होगा, वो ज़्यादा आपकी जो लाइफ है इंजन की वो धीरे धीरे कम करेगा। अब जो ये इंजन Warning Light है, देखिए इसमें अब आपको करना क्या है, जैसे ही ये आपकी स्क्रीन पे आएगी ना, तो आपको अपनी गाड़ी को बंद कर देना है। अगर ये ब्लिंक हो रही है, थोड़ी देर के लिए आई, आपने गाड़ी बंद करी, स्टार्ट करेंगे, थोड़ा सा चलाएंगे, अगर ये गायब हो जाती है तो ठीक है, आप वर्कशॉप तक पहुंच सकते हैं। अगर ये कंटिन्यू आ रही है आपकी स्पीडोमीटर में नहीं जा रही है तो आप अपनी गाड़ी को बंद करें, इसे चलाने का रिस्क ना लें, क्योंकि Engine seize होने के चांसेस पूरे हैं। क्योंकि अगर आपका इंजन ड्राई चल रहा है, इंजन ऑयल आपके उसमें कोई प्रॉब्लम कर रहा है, तो वो डायरेक्ट इफेक्ट करेगा आपके इंजन को, जिससे कि इंजन में एक बड़ा फॉल्ट आने के चांसेस हैं और फिर उसकी जो रिपेयर कॉस्ट है वो लाखों में जा सकती है। तो थोड़ा सा आपको पेशेंस रखना पड़ेगा अपना, जल्दबाजी ना करें, पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, ये चीज़ किसी भी गाड़ी में हो सकती है। अगर आपने लेटेस्ट सर्विस कराई है तो भी ये प्रॉब्लम कई बार गाड़ी में आ जाती है। तो अगर ऐसी आप Warning Light देखते हैं तो इसे बिल्कुल इग्नोर ना करें, गाड़ी चलाने की कोशिश ना करें, तुरंत अपनी गाड़ी को टो करा के आप नियर बाय वर्कशॉप में ले जा सकते हैं, चेक करवा सकते हैं। जो भी मैंने आपको फैक्टर बताए उनसे रिलेटेड कोई लीक तो नहीं है, oil filter, ऑयल पंप आपका जो भी है, इन सबको आप चेक करवाएं और अपनी गाड़ी में एक माइनर कॉस्ट पे करके आप उसे ईजिली रिपेयर करा सकते हैं। इसका आप ध्यान रखें, अपनी जो लाइट्स है, जितनी भी Warning Lights है इंजन की, उनसे आप अवेयर रहें, इन्फॉर्मेशन रखें अपने पास। ये थी रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपकी engine oil warning light से। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ shrideshvlogs में। Thank you for watching.